माउटेंज और ओल्ड सोल्स जैपनिस माइथिलोजी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं क्योंकि इन्हें में से कुछ सोल्स युखाई में बदल जाती हैं जिन में से एक है यामा ओबा दा माउटें विच आज की वीडियो में हम इसी युखाई को डिसकस करने वाले है तो चलिए बिना कोई देर किये लेट्स केट स्टार्टेड यामा ओबा जपानी पहाडों और पुराने जंगलों में पाई जाने वाली चुडेल है जो एक समय पर तो इनसान हुआ करती थी पर अपने करप्ट बिहेवियर के कारण डीमन या वीच में बदल गई वैसे तो म यामा ओबा ओडिनारी काइंड ओल लीडिस की तरह दिखाई पड़ती है पर कुछ यामा ओबा हॉंस और फैंक्स के साथ अपयर होती है जिनके इविल नेचर का एहसास तब तक नहीं होता जब तक कि वो किसी पर अटेक ना कर दे यामा ओबा के घर की लोकेशन के बारे में का जाता था कि वो पहाड़ों की चोटी और एकान गुफां में रहती थी जहां वो कभी कभी ठके होई यात्रियों को खाना और सोनी के जगा देती थी पर जब दे रात को ये यात्री गहरे नीन में सो रहे होते थे तब यामा ओबा अपने असली रूप एक बदसूरत पू यही कहकर सुलाते थे कि अच्छे बच्चों की तरह सो जाओ वना यामा ओबा तुम्हें लेने आ जाएगी लोगों का ये भी मानना है कि यामा ओबा एक औरत तभी बनती थी जब वो अपराद या बुरे काम करके जंगल या पहाड़ों में रहने लगती थी जबकि कुछ क कहानियों के मताबिक अकाल या आर्थी कठनाई का समय एक भ्यंकर समय होता था जब सभी को खाना खिलाना असंबफ हो जाता था तब परिवारों को अपने आपको बचाने के लिए किसी एक सदस्य को कम करना पड़ता था ताकि बाकी जिन्दा रह सके और ऐसे भ्यंकर समय मे बलिदान के लिए या तो नवजात को चुना जाता था या फिर वज़ूर को और उनी में से तो कुछ परिवार ऐसे होते थे जो अपनी माताओं को जंगल में मरने के लिए छोड़ देते थे यही छोड़ी हुई बुड़ी औरते गुस्त या हताशा के कारण बहानक को सिक लेती थी और आने जाने वाले दहागीरों को परिशान किया करती थी तो दोस्तों ये थी यामा ओबा दा माउंटेन विच जिसकी ड्रेटफुल अपेरंस रात के अंधेरे में किसी को भी पागल कर सकती थी आप इनके बारे में क्या जानते हैं कमेंट सेक्शन में जर पर आने जर शांग कि में अई इनके बारे में चाहिएक कर चाहिएक ग्शाब कर समय देएक कि कहने भी टसक आमुअल